मैंने वक्फ एक्ट को कोर्ट में चुनौती दिया है और मेरे वक्फ एक्ट चुनौती देने के बाद देश में अलग अलग और भी याचिकाएं आई हैं। कल केंद्र सरकार ने कोर्ट को बताया है कि अब तक देश भर में 120 याचिकाएं आ चुकी हैं जो वक्फ एक्ट को चैलेंज कर रही हैं। ये बहुत बड़ी बात है। इसका मतलब वक्फ बोर्ड वक्फ वक्फ एक्ट को यूज़ करके पूरे देश में ज़मीन कब्जा कर रहा है। अदरवाइज ये पहली बार मैं सुन रहा हूँ कि किसी एक कानून के खिलाफ इतनी बड़ी मात्रा में याचिकाएं आई हैं। हालांकि सीए कानून के खिलाफ 250 याचिका आई थी, लेकिन सीए का विरोध करने वाले क्यों आए थे सबको पता है। सीए क्यों रोकना चाहते हैं, एनआरसी क्यों रोकना चाहते हैं, सबको पता है। लेकिन वक्फ एक्ट के खिलाफ 120 याचिकाओं का आना मुझे लगता है बहुत अच्छी बात है। देश में जागरूकता बढ़ रही है, पूरे देश में लोग वक्फ एक्ट से जो परेशान हैं वो हाई कोर्ट जा रहे हैं। कल कोर्ट ने सेंट्रल गवर्नमेंट को यही कहा कि जब 120 याचिकाएं आ चुकी हैं तो आप सबको कंसोलिडेट करिए, सबको इकट्ठा करिए और इकट्ठा करके एक साथ सुप्रीम कोर्ट में फाइल करिए। अभी वक्फ एक्ट को मैंने हाई दिल्ली हाई कोर्ट में चैलेंज किया है, विष्णु शंकर जैन जी ने इलाहाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज किया है, पारस जैन जी ने और विक्रम दुबे जी ने उसको इंदौर हाई कोर्ट में चैलेंज किया है। अलग अलग हाई कोर्ट में, कुछ जबलपुर हाई कोर्ट में भी है, कुछ मध्य प्रदेश हाई कोर्ट में है, कुछ ग्वालियर हाई कोर्ट में, अलग अलग हाई कोर्ट में है। लेकिन दिल्ली हाई कोर्ट ने कल सुनवाई के दौरान ये सेंट्रल गवर्नमेंट को बोला कि आप इस पूरे जब 120 याचिकाएं हो चुकी हैं और अगर इसको तत्काल आप सुप्रीम कोर्ट नहीं ले जाओगे, इस पर सुनवाई नहीं होगी, इसका फैसला नहीं आएगा, तो ये याचिकाओं की संख्या और बढ़ती जाएगी, बढ़ती जाएगी। इसलिए अच्छा यही होगा कि आप सारे मैटर को कंसोलिडेट करिए, सारी याचिकाओं को पूरे देश भर से इकट्ठा करिए और इसको सुप्रीम कोर्ट ले जाइए। पहले पहले कोर्ट ने हमसे बोला कि आपका इस पर क्या कहना है, तो मैंने कोर्ट के ही बताया ये कानून इतना घटिया है कि अगर हाई वक्फ बोर्ड आज की डेट में अगर हाई कोर्ट को कह दे कि ये हाई कोर्ट हमारी है, तो वक्फ एक्ट के हाई कोर्ट को भी वक्फ बोर्ड के सामने जाना पड़ेगा। अभी सुप्रीम कोर्ट में मैं खड़ा हूँ, अगर वक्फ बोर्ड सुप्रीम कोर्ट को कह दे ये वक्फ प्रॉपर्टी है, तो वक्फ बोर्ड वक्फ सुप्रीम कोर्ट भी तीस हजारी कोर्ट में उसके नोटिस को चैलेंज नहीं कर सकता।